राधे राधे, जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप सब। I hope आप अपनी फैमिली के साथ में खुश और खुशहाल होंगे। आज का वीडियो बहुत ही खास है। आज हम पुराने कपड़ों से बहुत ही काम की चीजें बनाएंगे, तो प्लीज आप इस वीडियो को पूरा देखें और इसे जरूर ट्राई करें।
कपड़े तो फटे पुराने और एकदम कलर निकले हुए हैं, पर उससे बनेगी बहुत ही तीन काम की चीज़ें। तो सिर्फ एक कपड़े से ही तीन चीज़ें बना देंगे, बाकी के कपड़े हम बाद में यूज़ करेंगे। तो मैंने यहाँ पे कुर्ते से दो ब्लाद और पाँच अंगुल का नाप लेके इस तरह से कट लगा दिया है। तो यहाँ पे मैंने इसे काट लिया है और अब इसे उल्टा रख के हम सिलाई मार देंगे। तो ये देखिए, कुर्ते के पहले उल्टा रख के इसकी सिलाई मार देंगे इस तरह से। एक साइड से जहाँ से मुड़ा हुआ है ना नीचे से, वहाँ से हमें इसे सिलाई नहीं मारनी है। तो सिलाई मार देने के बाद में मैंने यहाँ पे एकदम डार्क कलर का कपड़ा लिया है। यहाँ पे मैंने पाँच अंगुल नाप लेके और इसे काट लिया है। तो उंगली से और ब्लाद से नापते हैं ना तो सभी को समझ में आ जाता है दोस्तों, इसलिए मैं इस तरह से बताती हूँ, नहीं तो। तो अब मैंने क्या किया, यहाँ पे एक कपड़े की सिलाई मार दी है जो मैंने पाँच अंगुल के नाप से लिया था, उसे हम इस तरह से उल्टा रख के और फिर सिलाई मारेंगे, जिससे कि एक साइड में टाका दिखेगा और एक साइड में बिल्कुल प्लेन दिखेगा। ये देखिए, ये इस तरह से हम इसे उल्टा कर देंगे। और क्योंकि ये अंगुली से बिल्कुल सही नहीं होगा, इसलिए आप पेन की सहायता से इस या इस पेंसिल की सहायता से इस तरह से इसे सही कर दीजिएगा। एकदम कॉर्नर पूरे अच्छी तरह से निकल जाए। उसके बाद एकदम बराबर के हमें ये पीसेस बनाने हैं। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ इस प्लेन कुर्ते के लिए बटरफ्लाई। बटरफ्लाई लगाने से इस कुर्ते में जैसे जान सी आ जाएगी और एकदम बढ़िया सा सुंदर सा लगेगा, एकदम मार्केट स्टाइल लगेगा, जैसे कि मार्केट में महंगे महंगे कोई आइटम मिलते हैं ना, वैसा सुंदर सा एक आइटम बन जाएगा। तो इसी तरह से मैंने सारे के सारे काट के और बना के तैयार कर लिए हैं। ये देखिए, हमारे पास आयताकार कुछ टुकड़े बन के तैयार हो गए हैं। और जिस साइड से इस पे टाका लगा हुआ था ना, उस साइड को नीचे रखते हुए हमें इसमें बराबर रख के और सुई मार देनी है। इस तरह से एक टाका लगा देना, फिर इसे खींच के इस तरह से तितली बना देनी है। देखिए कितनी सुंदर लग रही है ना, एकदम नीली सी तितली। तो इस तरह से बाकी की भी तितलियां बना सकते हैं हम। और आप चाहे तो रंग बिरंगी तितलियां बना दीजिए, आप चाहे तो सिर्फ एक कलर की भी बना सकते हैं, क्योंकि मेरे पास जो कुर्ता है कॉटन का, ये काफ़ी ज़्यादा कलर निकल गया था इसका और ये वाइट कलर का हो गया था, इसलिए मैंने ये डार्क कलर का ही चूज़ किया है। एक टुकड़ा पड़ा था मेरे पास में, उसी को मैंने तितली बनाने के लिए काम में ले लिया है। अब इस तरह से सारी तितली बना देंगे। उसके बाद एक एक करके सभी तितलियों को हम इसके ऊपर लगा देंगे। तो आप चाहे तो इसे पूरा सिलने से पहले तितलियां लगा दीजिए, ताकि थोड़ी सा मतलब कि सुविधा हो जाएगी, आपको आसानी हो जाएगी लगाने में। और आप चाहे तो इस तरह से पूरा सिल के भी तितलियां लगा सकते हैं, नहीं तो फिर कॉर्नर वाली जो तितली है ना, उस पर फिर सिलाई आ जाती है, इसलिए मैंने पहले इसे सिल दिया था, उसके बाद में मैं इस पर तितलियाँ लगाऊंगी।
अब मैं यहाँ पे पहले वन, पहले एक और फिर दो और इस तरह से जैसा भी आप शेप चाहे उस तरह से शेप दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक कॉर्नर को सजा के और इसके ऊपर ये सारी तितलियाँ इस तरह से अटैच कर दी है। तो इस पे एक तितली के ऊपर तकरीबन पांच टाके आएंगे, तो चारों कोनों पे और एक बीच में टाका आएगा, जिससे कि ये तितली हिलेगी भी नहीं और धोएंगे तो मुड़ेगी भी नहीं। उसके बाद जब आप सोते हैं तो भी मुड़ती नहीं है, वैसे की वैसी सुंदर लगती है। तो इसलिए पांच टाके तो आप एक तितली पे लगा दीजिएगा। ये देखिए दो दो तीन तीन टाके लगा के टैपिंग कर देंगे, जिससे कि ये खुलेगा नहीं। नहीं तो फिर अभी मेहनत थोड़ी करेंगे फिर बाद में थोड़ी सी और मेहनत करेंगे, इससे अच्छा एक बार में थोड़ी ज़्यादा मेहनत कर लेते हैं। ये देखिए बहुत ही सुंदर सा एकदम जैसे ऑनलाइन मंगाते हैं ना वो वाला तितलियों वाला हमारा कुशन कवर बनके तैयार हो गया है, एकदम पुराने कपड़े से और बचा जो टुकड़ा पड़ा था उसी से। इसका मुँह सिल देंगे और उसके बाद में ये देखिए बहुत ही सुंदर लग रहा है ना। आपको कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताइएगा। तो बाकी का जो कुर्ता पड़ा है उससे हम दो चीज़ें और बना लेंगे। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आप इस वीडियो को पूरा देखिए। तो यहाँ पे जो इसकी आस्तीन है, दोनों आस्तीन को निकाल लेंगे पहले और इसकी आस्तीनों को खोल देंगे। तो पहले सुई से या फिर इस तरह से खींच के टाका इसका निकाल लीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने इसको खोल दिया है और इसके ऊपर ये एक और टुकड़ा रख के उल्टा और इसके ऊपर टाका लगा देंगे, और ताकि हम इसे जब सीधा करें ना तो ये सीधा निकले। इस तरह से रख के हमें इस पे टाका लगाना है। ये देखिए, तो आप चाहे तो इससे आप सब्जी लाने के लिए थैली भी बना सकते हैं, पर आप नहीं बनाना चाहते हैं तो आप क्या कीजिए, इसे ऊपर से मोड़ के इस तरह से इस पर टाके मार दीजिए, जिससे कि हम इससे नैपकिन बना सकते हाथ पोंछने के लिए। तो ये देखिए बहुत ही मुलायम सा कपड़ा है, तो मुझे ये इसके लिए नैपकिन बनाने के लिए ही ठीक लगा, इसलिए मैं जो मेरे पास एक रुमाल पड़ा है वही लगा दूंगी, जिससे कि डार्क कलर का रहेगा और जो नैपकिन है हमारा ये एकदम लाइट कलर में रहेगा, सुंदर लगेगा। <clears throat> ये इस तरह से आप चाहे तो सिलाई मार सकते हैं या फिर हाथों से भी टाका लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे हाथों से ही टाका लगा दिया है, बहुत ही आसानी से बन जाता है, सिर्फ तीन टाके लगाने और बाकी के ये देखिए एकदम बढ़िया सा हमारा ये नैपकिन बन जाता है हाथ पोंछने के लिए। आप वॉश बेसिन के पास में कहीं पे भी इसे टांग सकते हैं। यदि आपके पास रबड़ पड़ा है तो वो रबड़ भी लगा दीजिए। मेरे पास यहाँ पे ढीला पड़ा हुआ रबड़ था तो मैंने इसे डबल करके लगा दिया है। मैं यहाँ पे हमेशा ही कुछ पुराने में से नया बनाने की ट्राई करती हूँ दोस्तों। आपको मेरे वीडियोस कैसे लगते हैं आप कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताइएगा। ये देखिए इसके किनार से थोड़ी सी डिज़ाइन भी बन जाती है और बहुत ही मुलायम सा कपड़ा है, तो ये बहुत ही मुलायम सा हमारा नैपकिन भी बनकर तैयार हो गया है। अब तीसरा आइटम बनाने के लिए बाकी का जो कुर्ते का पीस है वो ले लिया है मैंने, और अब इसके ऊपर हम एक थाली रख के इस तरह से निशान लगा देंगे। तो जिस साइज़ की आप चपातियाँ बनाते हैं ना उस साइज़ के आप इस पर निशान लगा दीजिए, दो गोल।
तो क्योंकि ये कॉटन का कपड़ा है तो मैं इसके अंदर कोई अस्तर वगैरह नहीं लगा रही हूँ, ये ऐसे ही पतला ही ठीक रहता है ताकि सर्दियों में बारिश के दिनों में सुखाने में आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं हो, क्योंकि वॉशिंग मशीन में सभी नहीं धोते हैं इस तरह के कपड़ों को, इसलिए मैं इसे थोड़ा पतला ही रखूँगी। तो डबल कपड़ा है और आप चाहे तो इसके अंदर काट के कोई टॉवेल वगैरह हो तो वो लगा सकते हैं थोड़ा इसे मोटा करने के लिए। तो यहाँ पे इसके पहले राउंड शेप में जो हमने ये कपड़े काटे हैं दो, उन पे चारों तरफ हम इस पे टाके मार देंगे। और अंदर का ये कपड़ा जो है ये तो काफ़ी प्लेन सा लग रहा है, तो आप इसके ऊपर कुछ डिज़ाइन भी बना सकते हैं। तो मैं इस पे एक पे इसके स्क्वायर और एक पे इस तरह से फूल बना दूंगी। तो थोड़े डार्क कलर के धागे से बनाएंगे ताकि देखने में सुंदर लगेंगे। आप चाहे तो इसी कलर से भी बना सकते हैं। अब इस पर लगा देंगे हम किनार। तो किनार के लिए भी मैंने थोड़ा सा डार्क कलर का ही कपड़ा चूज़ किया है ताकि ये थोड़ा सा इसमें जो कलर है इसमें उठा हुआ है। ये देखिए इसकी किनार लगा दी है, क्योंकि डबल कलर से डबल कपड़े से मैंने इसके ऊपर ये किनार लगाई थी ना, तो हमें क्या करना है, ये मुड़े नहीं इसलिए इस पर कट लगा देने हैं। थोड़े थोड़े चार चार पाँच पाँच आंगुल छोड़ के इस पर कट लगा देने हैं। ये देखिए कट लगा देने के बाद में हमें इसके ऊपर सिलाई मार देनी है ताकि और भी ज़्यादा सुंदर हो जाए और इसके जो धागे हैं रोज़ रोज़ नहीं निकले। तो ये इस तरह से पूरा का पूरा सिलाई मार देंगे। और रोटी रखने के लिए, रोटी के नीचे और रोटी के ऊपर रखने के लिए हम ये दो आइटम बना रहे हैं। ये देखिए एक ही कुर्ते से तीन तरह के आइटम बन जाते हैं।
आशा करती हूँ आज का वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आया होगा, और यदि इतना सा भी पसंद आ जाए ना आज का वीडियो आपको, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। Thank you.